ध्येयं सदा परिभवग्नमभीष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरञ्चिनुतं शरण्यं। भृत्यार्तिहं प्रणतपालभवाब्धिपोतं वंदे महापुरुषते चरणारविन्दम्। ओम नमः शिवाय। नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India का खास प्रोग्राम Bhavishyawani। मैं हूं आपके साथ पंडित चंद्रशेखर शर्मा, लेकर आया हूं आपका साप्ताहिक राशिफल। कैसा रहेगा इस हफ्ते आपका राशिफल, आइए देखते हैं। सबसे पहले मेष राशि। तो मेष राशि के जो जातक हैं उनके सप्ताह की शुरुआत में कार्यों में मन मुताबिक सफलता मिल, ना मिलने के कारण मेष राशि के जातकों का मन थोड़ा खिन्न रहेगा, लेकिन सप्ताह के मध्य तक आपको चीजें पटरी पर लौटती नजर आने लगेंगी। व्यावसायिक व्यस्तता के चलते भागदौड़ की अधिकता रहेगी। कुछ प्रभावी लोगों से जुड़ाव होने पर भविष्य में लाभ की संभावनाएं बनेंगी। प्रेम संबंधों में मजबूती आएगी और उसके साथ क्वालिटी टाइम बिताने के खूब मौके मिलेंगे। सप्ताह के मध्य में जीवन साथी से अचानक सरप्राइज गिफ्ट मिलने से मन प्रसन्न रहेगा। परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी में जुटे छात्रों को भी कोई अच्छा समाचार सुनने को मिल सकता है। और सेहत को लेकर आप किसी भी प्रकार की लापरवाही ना बरतें, अन्यथा आपको अस्पताल के चक्कर लगाने पड़ सकते हैं। तो आपके लिए उपाय है कि आप अपने घर की पहली बनी हुई रोटी गाय को खिलाएं और प्रतिदिन भगवान विष्णु का सहस्त्र नाम पाठ करें। अब आते हैं वृषभ राशि। तो वृषभ राशि के जो जातक हैं तो उन जातकों को यह सप्ताह बहुत संभल कर अपने कार्यों को करने की जरूरत रहेगी। कार्यक्षेत्र में जल्दबाजी या लापरवाही के चलते होने वाली गलती के कारण आपको अपमान भी झेलना पड़ सकता है। गुप्त शत्रुओं से खूब सावधान रहें, क्रोध करने से बचें और गुस्से अथवा भावना में बहकर कोई बड़ा निर्णय ना लें। वाहन धीरे-धीरे चलाएं क्योंकि चोट चपेट लगने की आशंका है। कारोबार में किसी भी प्रकार का रिस्क लेने से बचना चाहिए। कठिन समय में आपका प्रियतम आपके साथ परछाई बनकर खड़ा रहेगा, जिससे आप काफी राहत महसूस करेंगे। एक दूसरे को समझने के लिए यह समय बहुत अनुकूल रहेगा।
और जीवन साथी के साथ लंबी अथवा छोटी यात्रा पर भी निकल सकते हैं। तो आपके लिए उपाय बताने जा रहे हैं, आप प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करें और दूध, दही, घी व कपूर किसी धर्म स्थान पर दान करें। इससे आपको बहुत शांति मिलेगी। अब आते हैं मिथुन राशि। तो मिथुन राशि के जो जातकों के लिए इस सप्ताह धन लाभ के नए स्रोत बनेंगे। भाई बंधुओं और जीवन साथी का पूरा सहयोग मिलेगा। समाज में पद प्रतिष्ठा बढ़ेगी। कार्य क्षेत्र में आपका बॉस आपके कामकाज से खुश रहेगा। भूमि वहन, भवन, वाहन आदि के क्रय विक्रय की योजनाएं बनेगी। महिलाओं का अधिक समय धार्मिक कार्यों में बीतेगा। प्रेम संबंध में मजबूती आएगी और भावनात्मक लगाव में वृद्धि होगी। मीठी नोक झोंक के बीच प्रेम संबंधों में भी और भी ज्यादा प्रगाढ़ता बढ़ेगी। दोनों एक दूसरे को प्रसन्न रखने की भरसक कोशिश करेंगे। सेहत की दृष्टि से पेट संबंधित कष्ट होने की आशंका है। तो आपके लिए उपाय है कि आप शनिवार के दिन चींटियों को आटा और चिड़ियों को दाना डालें और सुंदर कांड का पाठ करें। अब आते हैं कर्क राशि। तो कर्क राशि के जो जातक हैं उनका मन इस सप्ताह थोड़ा विचलित रह सकता है और किसी कार्य विशेष को लेकर मन में असमंजस की स्थिति बनी रहेगी। इस सप्ताह आपको दूसरों के बहकावे में आने से बचना चाहिए। सगे संबंधियों का सहयोग नहीं मिल पाएगा। ऐसी स्थिति में आपको बहुत समझदारी और जिम्मेदारी के साथ काम करने की जरूरत रहेगी। सच्चे दोस्तों और पत्नी की बातों को इग्नोर करने की बजाय उस पर चिंतन मंथन करें। प्रेम संबंध में लव पार्टनर की कमियां निकालने की बजाय उसके साथ सामंजस्य बिठाने का प्रयास करें, अन्यथा आपके प्रेम संबंधों में भी दरार आ सकती है। युवाओं का ज्यादातर समय मौज मस्ती करते हुए बीतेगा। तो आपके लिए उपाय है कि मन की शांति के लिए ध्यान करें। अपनी माता से चांदी चावल लेकर अपने धन स्थान पर रखें। भगवान शिव की साधना करें। अब आते हैं सिंह राशि। तो सिंह राशि के जातकों को इस सप्ताह लंबी अथवा छोटी दूरी की यात्रा के द्वारा लाभ के योग बनेंगे। कार्यक्षेत्र में आ रही समस्याओं का समाधान निकालने में कामयाब होंगे। एक बार फिर आप अपनी लय में आ जाएंगे और करियर और कारोबार की दिशा में सुखद परिणाम देखने को मिलेंगे। हालांकि इस दौरान आपको पैसे के लेन देन में थोड़ी ज्यादा सावधानी बरतने की जरूरत रहेगी। सुख सुविधाओं की चीजों को खरीदने में जेब से ज्यादा खर्च हो सकता है और प्रेम संबंधों में संभल कर कदम बढ़ाएं। अपने लव पार्टनर की जिंदगी में जरूरत से ज्यादा हस्तक्षेप करने से बचें, अन्यथा आपकी तकरार बढ़ सकती है। दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनी रहेगी। सेहत को लेकर किसी भी प्रकार की लापरवाही ना करें, अन्यथा एक बार फिर आपके पुराने रोग उभर सकते हैं। तो आपके लिए जो उपाय है, रविवार के दिन गेहूं एवं गुड़ का दान करें और विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें या सुनें। अब आते हैं कन्या राशि। तो कन्या राशि के जो जातक हैं उनको इस सप्ताह सौभाग्य का पूरा साथ मिलेगा। मेहनत और परिश्रम की बदौलत आप सफलता के मार्ग पर आगे बढ़ेंगे। सप्ताह की शुरुआत में ही करियर, कारोबार में अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। पूर्व में किए गए निवेश से आपको लाभ होगा। सामाजिक गतिविधियों में आप बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे। हालांकि भूमि, भवन आदि के क्रय विक्रय को लेकर खूब सोच समझकर निर्णय लेने की आवश्यकता है, अन्यथा आपको बाद में पछतावा हो सकता है। प्रेम संबंधों में एक दूसरे पर शक करने की बजाय एक दूसरे की भावनाओं को समझने का प्रयास करना उचित रहेगा। जीवन साथी की सेहत को लेकर मन थोड़ा विचलित रह सकता है। आपके लिए उपाय है, आप गणपति की उपासना करें और अपने पास हर समय हरे रंग का रुमाल रखें। अब आते हैं तुला राशि। तो तुला राशि के जो जातक हैं उनको इस सप्ताह की शुरुआत में कठिन परिश्रम के बाद ही सफलता का योग बनेंगे। कार्य क्षेत्र में विरोधी सक्रिय रहेंगे। इस दौरान आपको धैर्य से काम लेते हुए आगे बढ़ना होगा, क्योंकि सप्ताह के उत्तरार्ध में चीजें धीरे-धीरे आपके अनुकूल होने लगेंगी। आय के मुकाबले व्यय की अधिकता रहेगी। ऐसे में सोच समझकर पैसों को खर्च करें। बेरोजगार लोगों को रोजी रोजगार के लिए अभी थोड़ा और इंतजार करना होगा। इस सप्ताह सेहत को लेकर खूब सावधान रहने की आवश्यकता है। खान-पान पर विशेष ध्यान रखें। प्रेम संबंधों में मजबूती बढ़ेगी। कठिन समय में आपका लव पार्टनर आपके साथ खड़ा होगा और पति पत्नी के बीच में भी सौहार्द बढ़ेगा। उपाय, किसी कार्य विशेष की सफलता के लिए मां या फिर किसी बुजुर्ग महिला का आशीर्वाद लेकर घर से निकलें और देवी दुर्गा की साधना करें।
अब आते हैं वृश्चिक राशि की तरफ। तो वृश्चिक राशि के जो जातक हैं उनको इस सप्ताह मनोवांछित सफलता मिलने की पूर्ण संभावनाएं बनती हुई नजर आ रही हैं। कार्यक्षेत्र में यदि आप लंबे समय से प्रमोशन के लिए परेशान थे तो आपके ऊपर आपके बॉस की कृपा बरस सकती है। विदेश से जुड़े काम करने वालों को लाभ होगा और कारोबार में आ रही मुश्किलें खत्म होंगी। पूजा पाठ या फिर कहें किसी धार्मिक कार्य को करने का योग बनेगा। इस संबंध में लंबी या छोटी दूरी की यात्रा भी हो सकती है और संतान पक्ष की उपलब्धि से आपके सम्मान में बढ़ोतरी होगी। लव पार्टनर से कोई सरप्राइज गिफ्ट मिल सकता है। दाम्पत्य जीवन में मधुरता को बनाए रखने के लिए जीवन साथी की भावनाओं को अनदेखा करने से बचें। आपके लिए उपाय है कि आप मंगलवार के दिन मसूर की दाल दान करें और हनुमान जी की पूजा और उनका चालीसा का पाठ करें। अब आते हैं धनु राशि। तो धनु राशि के लिए यह सप्ताह सामान्य से भी अच्छा साबित होगा। घर में छोटे भाई बहनों का पूर्ण सहयोग मिलेगा। आपके द्वारा लिए गए निर्णयों की परिजन सराहना करेंगे। कार्यक्षेत्र में सीनियर्स एवं जूनियर्स का पूरा सहयोग मिलेगा। सामाजिक पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। सत्ता पक्ष से लाभ के योग बनेंगे। कॉन्ट्रैक्ट या कमीशन पर काम करने वालों के लिए यह सप्ताह काफी लकी साबित होगा। भौतिक सुख सुविधाओं की प्राप्ति होगी और लव पार्टनर के साथ बेहतर समय बिताने के अवसर प्राप्त होंगे। दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनाए रखने के लिए अपने बिजी शेड्यूल में से जीवन साथी के लिए भी थोड़ा समय जरूर निकालें। खान पान पर विशेष ध्यान दें, अन्यथा आपको पेट संबंधी रोग भी हो सकते हैं। तो आपके लिए उपाय है, गुरुवार के दिन लक्ष्मी नारायण जी को बेसन के लड्डू एवं पीले पुष्प अर्पित करके विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। तो मकर राशि, तो मकर राशि के जातकों की सप्ताह की शुरुआत में पहले से चली आ रही परेशानियों में कुछ राहत मिलती नजर आएगी। कार्यक्षेत्र में सीनियर्स एवं जूनियर्स का पूरा सहयोग मिलेगा और विरोधी परास्त होंगे। यदि आप कुछ नया करने की सोच रहे हैं तो कार्य विशेष में सफलता पाने के लिए संबंधित विशेषज्ञ अथवा अपने शुभ चिंतकों की सलाह अवश्य ले लें। शेयर बाजार या फिर किसी जोखिम से भरे कार्य के लिए समय ठीक नहीं है, ऐसा करने से बचें। प्रेम संबंध में परस्पर आकर्षण बढ़ेगा और एक दूसरे को समझने के कई अवसर प्राप्त होंगे। कामकाज की व्यस्तता के चलते जीवन साथी और परिवार के लिए समय निकालना थोड़ा मुश्किल भरा रहेगा। परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी में जुटे छात्रों को सफलता के लिए अधिक परिश्रम करने की आवश्यकता रहेगी।
आपके लिए उपाय है कि आप गरीबों को दान करें और हनुमान जी की उपासना एवं सुंदरकांड का पाठ करें। अब आते हैं कुंभ राशि। तो कुंभ राशि के जो जातक हैं उनको इस सप्ताह की शुरुआत कुछ तनावपूर्ण स्थितियों से गुजरते हुए हो सकती है। इस सप्ताह आपको आर्थिक मामलों को लेकर सोच समझकर निर्णय लेने की जरूरत रहेगी। असमंजस की स्थिति में किसी बुजुर्ग अथवा अनुभवी व्यक्ति की सलाह लेने के बाद ही कोई बड़ा निर्णय ले। पास के फायदे में दूर का नुकसान करने से बचें और जल्दबाजी में कहीं भी धन निवेश करने से आपको बचना चाहिए। सकारात्मक सोच से प्रेम संबंधों में मिठास आएगी और दोनों के बीच आकर्षण बढ़ेगा। दाम्पत्य जीवन में मतभेद ना उभरने पाए, इसके लिए जीवन साथी की भावनाओं को समझने का प्रयास करें। तो आपके लिए उपाय है कि शनिवार के दिन पहना हुआ जूता किसी गरीब को दान करें और प्रतिदिन हनुमान जी की उपासना करें। अब आते हैं मीन राशि। तो मीन राशि के जो जातक हैं उनको इस सप्ताह व्यवसाय में आने वाली मंदी परेशान करेगी और किसी भी नई योजना या व्यवसाय में धन लगाने से पहले खूब सोच विचार कर आगे बढ़ना होगा। कार्यक्षेत्र में किसी के साथ हंसी मजाक करने से बचें, अन्यथा आपकी बात का बतंगड़ बन सकता है। भूमि भवन संबंधों से जुड़ी समस्याओं को टालने की बजाय उसका समाधान खोजने का प्रयास करें, क्योंकि आपके आंख मूंद लेने मात्र से ही मुसीबत रूपी है बिल्ली नहीं भाग जाएगी। घर परिवार हो या कारोबार, पैसे रुपए का हिसाब किताब ठीक करने तरीके से करके आगे बढ़ने की आपको जरूरत है, अन्यथा आपके साथ विवाद की आशंकाएं हैं। प्रेम संबंधों में चली आ रही परेशानियों में थोड़ी कमी आएगी, लेकिन अभी भी आप इस दिशा में सोच समझकर कदम बढ़ाएं तो बेहतर रहेगा। दाम्पत्य जीवन में जीवन साथी का साथ बना रहेगा। आपके लिए उपाय है, प्रतिदिन भगवान सूर्य को अर्घ दें और साधु संतों की सेवा करने के लिए किसी धर्म स्थान की सफाई करें। ओम नमः शिवाय। आज के लिए इतना ही। आगे फिर मिलते हैं अगले सप्ताह आपके नए राशिफल के साथ। नमस्कार।